साहब।
जनरल साहब, मैं एजाज अहमद हूँ फ्रॉम जीएनएन टेलीविज़न। आपने अभी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के आगाज़ में साइवो कमीशन के बारे में बताया कि कमीशन ने क्या क्या फाइंडिंग्स दी हैं। एक तो ये बताइए कि क्या हम उस कमीशन की रिपोर्ट और जो अदरवाइज दुनिया में जो इंडियन प्रोपेगेंडा, मिसलीडिंग प्रोपेगेंडा जो रिवील हो रहा है और जो हमारे खिलाफ India की जानिब से साजिशें आती हैं, क्या हम कोई और डोजियर दुनिया के सामने ला रहे हैं? क्या किसी अदारे में, अक़वाम मुत्तहिदा में इस तरह की चीज़ों को प्रेजेंट करेंगे फॉर्मली? दूसरा नुक्ता ये है इस मेरे सवाल का कि अभी चंद रोज़ पहले, दो रोज़ पहले Afghan वज़ीर दिफा का भी एक ड्यूरंड लाइन के हवाले से बयान आया और Afghan वज़ारत दिफा का भी। तो आप, मैं, आपका इसके ऊपर टेक क्या है? क्योंकि Afghan अशरफ गनी हुकूमत ने ड्यूरंड लाइन को इंटरनेशनल बॉर्डर किसी हद तक तस्लीम कर लिया था, लेकिन वो Taliban जिनकी मदद हम कर रहे हैं और हमें करना भी चाहिए, उनके नुमाइंदों की जानिब से इस किस्म की गुफ्तगू आ रही है जो हमारे लिए बड़ी कंसर्निंग है।
एक तो जो आपने कश्मीर के बारे में बात की, मकबूजा कश्मीर के बारे में, मैंने रसल फोरम का ज़िक्र इसलिए किया कि इससे ये ज़ाहिर होता है कि दुनिया में मसला कश्मीर पे अब बहुत सीरियस कंसर्न्स खड़े हो चुके हैं और उसकी एक बहुत बड़ी वजह कश्मीरियों की अपनी जो स्ट्रगल है वो है, और then जिस तरह से पाकिस्तान ने, पाकिस्तान की हुकूमत ने कश्मीरियों का जो प्रॉब्लम है, जो इशू है, उसको जिस तरह से दुनिया के सामने पेश किया है, ऐसे ही कुछ डोजियर्स हमने ऑलरेडी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस को, यूनाइटेड नेशंस को पेश किए हैं, उनको बेहतर तरीके से वहाँ पे परस्यू किया है, जिसकी वजह से आज ये इतनी सीरियस बातचीत हो रही है। मज़ीद आगे भी जिस किस्म के एविडेंसेस, जिस किस्म का मवाद हमारे पास आता रहेगा, I am sure foreign office इसको पीरियोडिकली और मुख्तलिफ फोरम पे भी रेज करता रहेगा, because it's in their domain. दूसरी जो आपने Afghanistan की बात की, मैंने जैसे भी पहले कहा, आपने आ, उनके कुछ ऑफिशियल्स के स्टेटमेंट्स का भी जिक्र किया। आ, मैंने इसलिए बात की कि जब गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट बात हुई है तो उसमें आ, कोई ज़्यादा कोई डिफरेंसेस नहीं है। There is a very good level of understanding that exists and I am sure कि हाईएस्ट लेवल पे इस चीज़ को एड्रेस किया जाएगा। Uh, जो कुछ इंसिडेंट्स जिनका बार बार रेफ़र किया जा रहा है और उनको एक uh, एक ऐसी uh, तरीके से उछाला जा रहा है कि कोई गलतफहमी इस लेवल की पैदा हो कि जिसको जिससे फिर पीछे आना मुमकिन ना हो, तो हम इंशाल्लाह ऐसा नहीं होने देंगे। मैंने पहले ही कहा कि पाकिस्तान बहुत बहुत क्लियर है इस फेंस के बारे में और इस बॉर्डर के बारे में। It is an international border.
हम इसे ड्यूरंड लाइन नहीं कहते। This is Pakistan Afghanistan international border and internationally recognized. और अपने बॉर्डर के अंदर रहते हुए पाकिस्तान जो भी इकदाम कर रहा है वो जारी रखेगा और उन पर अमल दरामद होगा और इंशाअल्लाह Afghan हुकूमत के साथ हमारे बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं और जहाँ पे कोई छोटी मोटी प्रॉब्लम्स आती हैं वो बड़े एमिकेबली रिजॉल्व हो जाती हैं और ये भी रिजॉल्व हो जाएगी।
अस्सलाम वालेकुम सर, मैं इश्तियाक गोंदल रोज़ न्यूज़ से पूछना ये चाहता हूँ कि हम माजी में बार बार सुनते रहे कि पाकिस्तान मुखालिफ सरगर्मियों के अंदर जो भारतीय खुफिया एजेंसी रहा है और Afghan खुफिया एजेंसी एन डी एस है, इनका गठजोड़ है। अभी जब वहाँ पे Afghan Taliban की हुकूमत है तो आप क्या समझते हैं कि जिस तरीके से माजी के अंदर Afghanistan की सरजमीन बार बार पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होती रही, उसी शिद्दत के साथ होगी? क्योंकि अमरीकी हुकाम ने भी कहा है कि ये जो Afghan Taliban की हुकूमत है इमारत इस्लामिया, इन्होंने वहाँ पे जो दरश दाइश का खुरासान चैप्टर है उसके और अलकायदा के दर्जनों जो थे दहशतगर्द थे, जंगजू थे, उनको रिहा किया है और इम्कानात हैं कि शायद वो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो सकते हैं। तो आप समझते हैं कि जैसे साबिक हुकूमत के अंदर Afghanistan की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होती थी, उसी शिद्दत के साथ होगी या अब उसके अंदर कमी आएगी?
नहीं, मैं मैं नहीं समझता कि इस तरह होगा। आ, ये क्यों हुए हैं? अभी आपने रेफ़र किया कि कुछ इंसिडेंट्स कंटिन्यू किए हैं, कुछ ज़्यादा हुए हैं, सर्ज भी आई थी। इसकी एक वजह है, इसको समझने की ज़रूरत है। ये जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, चाहे उसमें दाइश है, आईसिस है, टीटीपी है, जिन इलाकों में बैठे हुए थे, जब वहाँ से अचानक इनखला हुआ गैर मुल्की अफवाज का, तो जो एक लॉ इन्फोर्समेंट का एक मैकेनिज़्म था इन प्लेस, वो भी कोलैप्स कर गया, ख़त्म हो गया। कहीं पे उनकी इंटेलिजेंस काम कर रही थी, कहीं पे कोई काम कर रहा था। तो ये मुख्तलिफ ग्रुप्स एक वैक्यूम, एक वॉइड के अंदर इन्होंने ऑपरेट किया। इसी दौरान जब हमने Afghan हुकूमत को अप्रोच किया कि जी Afghan सॉइल पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना हो, तो उन्होंने हमें ये रिक्वेस्ट की कि जी सिंस टीटीपी के ऊपर हमारा एक है स्वे, हम आपको उनको टेबल पे लेके आएंगे और वो आपकी बात सुनेंगे।